बोलिए सदगुरुदेव की जय। सारे चमत्कार, अंधविश्वास, मिथ्या मान्यताओं को छिलके की तरह उतार फेंकने वाले सदगुरु कबीर साहेब की इस परंपरा में, पारख सिद्धांत में ऊंच नीच, जाति पाति, chhuva chhut जैसी गर्हित बातें हमारे संतों ने अभी तक पूरी तरह से त्याग ना सके। जबकि आज से साढ़े पाँच सौ साल पहले सदगुरु कबीर साहेब जी उस युग में, अंधे युग में, पंडितों और मुल्लाओं के उस समय में उनका जलवा होता था और उस समय में भी सदगुरु कबीर ने डंके की चोट पर इन सब बातों को निरर्थक सिद्ध किया और अपने जीवन में उसका पूरी तरह से प्रचार किया, लोगों में बताया। लेकिन आज इस स्वतंत्रता के युग में और वो पूर्व का संबल होते हुए भी हमारे साधु समाज में भी इन चीज़ों को पूरी तरह से न त्यागा जा सका। कैसी विडंबना है। कोई साधु, भक्त की बात छोड़ो, भक्त तो भक्त है ही है उन लोगों के बीच में, कोई साधु हो जाए, घर को छोड़े, अपने माने हुए गांव को, धन दौलत को छोड़े और अपने माता पिता रिश्ते नातों को छोड़े, सब कुछ छोड़ करके, अपने पूर्व के रहन सहन को छोड़ करके गुरु दरबार में आया हो, साधना करने के लिए, भजन करने के उद्देश्य से आया हो, और यहाँ भी आकर के वो अलग बैठाया जाए, अलग उसको माना जाए, कैसे उसको पूर्ण संतोष होगा? और कैसे फिर हम समता का बर्ताव करके उनके साथ जी पाएंगे? और वो संत जन उसको कैसे अपना बना पाएंगे? मनुष्य मनुष्य है। सदगुरु कबीर ने जो कहा है कि मानुष तेरा गुण बड़ा, और जाति पाति की निरर्थकता पर उन्होंने जो कस के प्रहार किया है, बीजक के वचनों को पढ़ने से पता चलता है। ऐसो भरम बिगुरचन भारी, वेद कितेब दीन और दोजख को पुरुषा को नारी। माटी का घटसाज बनाया ना दे बिंद समाना, घट बिन से क्या नाम धरोगे अहमक खोज भुलाना। अको ब्राह्मण को शूद्रा, जगह जगह अनेक वचन उनके समता मूलक जो हैं, बहुत ही क्रांतिकारी वचन है। और ऐसे वचनों का संबल प्राप्त करने के बाद भी अगर हम इन छोटी-छोटी बातों को, जो सड़ी गली हैं, जो निरर्थक हैं, इनको अपने जीवन में बनाए रखें, कैसे काम बनेगा? कैसे हम विकसित और आज के युग के स्वतंत्र चिंतक कहलाएंगे? Sadguru Abhilash saheb जी जब से इस सिद्धांत में, परंपरा में आए, आप आपके जीवन के शुरुआत से ही आप अपने घर पर रहे, जब माता-पिता के पास पूर्व आश्रम में, तब भी आपको ये बातें अच्छी नहीं लगती थी। आपके घर पर अनेक प्रकार के लोग आते थे। आपका शरीर तो एक ब्राह्मण कहलाने वाले परिवार में जन्मा, लेकिन वो ऐसा परिवार था कि वहाँ पर सब प्रकार के लोग आते थे, जिन्हें छोटी जाति का कहते हैं वे लोग भी आते। तो जब वे आवें तो वे नीचे बैठना चाहें, उनको आप चटाई दें बैठने के लिए, और भी कुछ चीज़ें दे दें, तिपाइयाँ दे दें, तो कहे नहीं भैया हम नीचे ही बैठेंगे, नीचे ही हमारे लिए अच्छा है, हम यहीं बैठने लायक हैं। आप कहते बड़े प्रेम से, आपको ये बातें उनकी सुन करके बहुत कष्ट होता। आप कहते नहीं काका, नहीं चाचा, आप यहीं बैठिए, आप ऐसा मत सोचो, आप चिंता ना करो, और आप नीचे बैठने लायक क्यों हैं, ऊपर क्यों नहीं बैठ सकते? तो इस प्रकार से आप समझाते तो वे लोग बहुत संकोच में पड़ जाते। जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती गई, वैसे वैसे आपके विचार और मजबूत होते गए। जब आप संत समाज में अपने गुरुदेव को समर्पित हो गए, तब तो आपके विचार और तरल हो गए, और फिर इन बातों के लिए आपको और फिर निश्चयता हो गई कि ये निरर्थक बातें हैं, और सदगुरु कबीर जैसे महान ज्ञान के सागर महापुरुष को पाने के बाद तो फिर आपके जीवन में इन बातों के लिए थोड़ी भी मुलहिजा ना रह गई, और समय के साथ फिर आप इस पर क्रांति करना शुरू कर दिए। आपके मन में बहुत दर्द होता था इन बातों को सुन करके, जब लोग ऐसी भावना रख करके किसी के साथ ऐसा व्यवहार करते थे। तो एक बार लखनऊ के पास एक गांव में कार्यक्रम था, महंत श्री गरीब साहेब का वो आश्रम था, और वहाँ पर जितने संत थे उस भंडारा में, सत्संग में, ज़्यादातर छोटी कही जाने वाली जाति के ही संत रहे। वहाँ सब इकट्ठे होते थे। तो गुरुदेव जी को भी जाना हुआ अपने संत समाज सहित, आपको बुलाया गया था। साथ साथ और भी जितना पूरा समाज था, सब छोटी कहे जाने वाले जाति के संतों के ही लोग थे।
तो आप वहाँ जब पधारे, स्नान आदि से निवृत्त होकर के भोजन की तैयारी करने की बात थी, तो सभी संतों को आपने कहा कि सब लोग चल करके भोजन में सहयोग करें, हमारे संत भी उसी में सहयोग करेंगे और सबको एक साथ भोजन करना है। तो सब लोग सोचे कि ऐसा कैसे होगा, हम लोगों का अलग है, साहब लोग हैं ये अलग बनाएंगे, हमें कैसे उसमें बैठाएंगे। और फिर जब साहेब जी ने ऐसा कहा तो कई लोग कुनकुनाने लगे, बहाना बनाने लगे। कोई कहे हमारी तबीयत ठीक नहीं है, कोई कहे हमें अमुक काम है। तो गुरुदेव जी ने कहा देखो बहाना ना बनाओ, सब लोग चलो और सब, सब लोग मिल करके बनावें और सबको एक साथ भोजन करना। हाँ, किसी को अगर ऐतराज हो मेरी बातों से तो अपना अलग बना ले, लेकिन जितने संत हैं सबको एक साथ भोजन बना के सबको एक साथ बैठ के करना है, मैं भी उसी में खाऊंगा। जब इतनी बात सुने सब लोग दृढ़तापूर्वक तो कहा कि साहब जब आप खाएंगे सबके साथ तो फिर हम कौन होते हैं, हम भी उसी में खाएंगे। और सब लोग फिर मिल करके बनाए खाए। पहली बार संत समाज में आप इस बात की क्रांति किए और लोग तो कई लोग थोड़ा सा कुनकुनाए, किंतु फिर स्वीकारे। और फिर आप इस बात का और समय समय से जगह जगह लोगों में कहते रहे और संतों को फिर अब साहस आने लगा। और जो उनको छोटा मान करके थोड़ा थोड़ा उनको भेद दृष्टि रखी जाती थी, उन बातों को फिर अब समाप्त करने के लिए लोगों में भी वो बल इकट्ठा होने लगा। इस प्रकार से इन चीज़ों के लिए गुरुदेव जी ने बहुत बड़ी क्रांति की और ये बीच-बीच में खूब कहते और करते रहे। सकारात्मक सोचो। पूज्य गुरुदेव सदगुरु श्री अभिलाष साहेब जी का कार्यक्रम गुजरात में था। गुजरात कार्यक्रम पूरा करके आप लौट रहे थे। रास्ते में जिस ट्रेन में आप थे वो एक जगह रुक गई और काफ़ी देर तक रुकी रही। कारण ये था कि उसी लाइन पर आगे किसी ट्रेन का एक्सीडेंट हो गया था। लाइन बाधित होने के कारण अब ये ट्रेन वहीं पर रुकी है। तीन घंटे चार घंटे बीत गए, लेकिन आगे चल नहीं रही, क्योंकि आगे जब तक लाइन क्लियर नहीं होगी ट्रेन कैसे चलेगी।
तो एक संत रहे, वो उबते हुए बहुत जोर से कहने लगे, क्या बताएं, ये सरकार ट्रेन की व्यवस्था नहीं कर रही है, दूसरी हम लोग इतने समय से यहाँ पड़े हुए हैं, बहुत परेशानी है। तो गुरुदेव जी ने कहा, कौन सी परेशानी है? अरे ये ट्रेन में बैठे हो, खुली सीट है और विशाल स्टेशन का प्लेटफार्म का प्रांगण है, और बैठो उठो घूमो टहलो खाओ पियो, भक्त लोगों ने इतनी चीज़ें दे दिया है कि तीन दिन यहाँ पड़े रहो तो भी कोई कमी नहीं होगी खाने की। अपना संत समाज है और अपनी चीज़ें हैं, सुरक्षित सब बैठे उठे हो, कोई दिक्कत नहीं है, कौन सी परेशानी है? कल्पना करो कि तुम उसी ट्रेन में होते जिसका एक्सीडेंट हुआ है, तुरंत खत्म हो गए होते तब तो कोई बात नहीं। अब मान लो कि पैर कटा होता, हाथ कटा होता, पेट में कोई लोहा घुस गया होता और छटपटाते पड़े वहीं चिल्लाते होते और लोग आकर के डिब्बों को या इंजन को जिस किसी ढंग से पलटे होते और तुम्हें किसी तरह खींच खांच के निकालते या उसी में चीखते चिल्लाते होते, तब क्या दशा होती? तो कहा ऐसा तो कभी हमने सोचा नहीं था, ऐसी बात सोच करके तो कोई दुख ही नहीं है। तो कहा हाँ, तो फिर सोचने का तरीका बदलना चाहिए जिससे शांति मिले, सुख मिले। अब थोड़ा सा यहाँ लेट हो रहा है तो इसी बात को लेकर के तुम मार परेशान हो। कहाँ जाना है, कौन सी जल्दी है? जो जहाँ पहुँचना है वहाँ पहुँचे रहो, अपने आप में, शांति में, निश्चिंतता में। एकदम सब लोग आनंदित हो गए, किसी को कोई अब दुख ही नहीं लग रहा है। और साहब सचमुच हम लोग उस ट्रेन में होते तब क्या दशा होती। तो ऐसा सोच करके सब आनंदित हो गए। तो ये बात जोर से पूज्य श्री गुरुबोध साहब जी ने कहा था और सबके मन में यही हो रहा था कि बड़ी देरी हो रही है, लेकिन वो कह दिए। तब गुरुदेव जी ने फिर जब समाधान दिया, सब गदगद हो गए, खुश हो गए। तो इस प्रकार सकारात्मक सोचना चाहिए। बैठो, पढ़ो, लिखो, ध्यान करो, चिंतन करो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन उल्टा सोचने से मन परेशान होने लगेगा। तो इस प्रकार जब गुरुदेव जी ने समाधान दिया तो सब मामला ठीक हो गया। chinta tyag करके जिए। इलाहाबाद Kabir आश्रम प्रीतम नगर में गुरुदेव जी का निवास था। उन दिनों इलाहाबाद से ही एक सज्जन समय-समय से आते थे। रविवारी सत्संग बहुत पहले से चलता ही है, उसमें वे आते ही थे। एक बार वे अलग से मिलने के लिए आए। बूढ़े थे, उनके घर के लोग काफ़ी संपन्न थे।
तो आए, वे दंड प्रणाम करके बैठ गए। गुरुदेव जी ने कुशल समाचार पूछा। उन्होंने कहा, महाराज सब आनंद है, किसी प्रकार की कोई कमी नहीं है। तीन लड़के हैं, तीनों की अलग-अलग दुकान है और शहर में कई मकान हैं, लेकिन एक मकान है, सब लोग एक साथ रहते हैं, तीनों बहुएं अच्छी हैं और खूब कमाते हैं बच्चे। और मैं जब चाहूँ जिस दुकान में जा कर के बैठूँ, कोई प्रतिबंध नहीं है, अगर ना जाऊँ कोई बात नहीं। घर के ऊपरी तल्ले पर मेरा अलग से कमरा लड़कों ने बनवा दिया है और वहीं पर एक मंदिर भी बनवा दिया है। बैठूं, पूजा करूं, ध्यान करूं। कहीं जाना होता है तो मुझे एक हज़ार की ज़रूरत होती है तो बच्चे दो हज़ार दे देते हैं। तो सब लड़के आज्ञाकारी हैं, खाने पीने की कोई कमी नहीं है, लेकिन महाराज नींद नहीं आती है। तो गुरुदेव जी ने कहा, क्यों नींद नहीं आती है? कहे महाराज समझ में नहीं आता है क्यों नींद नहीं आती। तो गुरुदेव जी ने कहा कि तुम सोचते होगे कि मेरे बाद इन लड़कों का क्या होगा। कहे बस बस महाराज, यही रात दिन सोचता रहता हूँ कि मेरे बाद इन लड़कों का, इस घर का, दुकान का, बच्चों का क्या होगा। तो गुरुदेव जी ने कहा कि तो कुछ उपाय करो, हजार दो हजार साल रह जाओ। तो वे हंसने लगे, सरल हो गए। गुरुदेव जी ने कहा, जब सब लोग इतने अच्छे हैं, आज कमा रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, आज्ञाकारी हैं, प्रेम सुमति से रह रहे हैं, कोई कलह नहीं है, और फिर भी ऐसी स्थिति में रह करके तुम चिंता कर रहे हो, तुम्हें नींद नहीं आ रही है, ये कोई समझदारी की बात है? ये संसार को कौन यहाँ रोक सका है? बड़े-बड़े प्रतापवान लोग आए और वे संसार को एक रस ना रख सके, और कौन रोक सकेगा? जो आज है जरूरी नहीं है कल बना रहे। इस दिन को देखो। तुम्हारे मन में यही हो रहा है कि ये सब बना रहा है, ऐसे बना भी रहेगा जितने दिन बना रहना होगा, और बदल भी जाएगा। इस बनने बिगड़ने वाली चीजों को लेकर के अगर सोचते रहोगे, इसी में विश्राम चाहोगे तो कभी विश्राम पाओगे ही नहीं, शांति मिलेगी नहीं। जब यहाँ होता हमें सब काल रहना, तब हमें कुछ चाहिए था फिक्र करना। जब सदा के वास्ते जाना यहाँ से, किस लिए चिंता करें किसकी माया से। ये गुरुदेव जी के हृदय के गीत का एक पद की कुछ पंक्तियां हैं।
तो गुरुदेव जी ने उनको समझाया कि उस दिन को देखो, अंतिम समय में जो होने वाला है, यहाँ कुछ सदा रहेगा नहीं, बदल जाएगा। चाहते हुए भी इन चीज़ों को रोक नहीं सकते हो। ठंडी गर्मी वर्षा आएगी जाएगी, बुढ़ापा आएगा और शरीर बदलेगा, रोग भी आ सकते हैं। और ऐसी बदलती हुई चीज़ों को, परिस्थितियों को लेकर के तुम अपनी आध्यात्मिक हानि करोगे तो कितनी बड़ी ये अपनी क्षति हो रही है। सोचो कि जो फुटपाथ पर रहते हैं और बांस की कमचियाँ झुका करके ऊपर से पन्नी ओढ़ा लेते हैं और उसमें रहते हैं, वे भी तीन ईंटें जोड़ करके बनाते खाते हैं रोटियाँ ठोक ठाक करके। उनके भी बच्चे नाचते गाते किलकारियाँ मारते हैं, हंसते हैं, उनका भी जीवन गुजर होता है। तुम्हारे बच्चे तो घर परिवार में रह रहे हैं और सारा ऐश्वर्य है, संपन्नता है, अब ऐसी स्थिति में भी तुम चिंता करो। तो जब थोड़ा समझाए तो वे सरल हो गए। फिर उन्होंने भी कहा कि महाराज, आपने तो आज मेरे जीवन का नक्शा ही बदल दिया, मेरे हृदय की पीड़ा ही आपने मिटा दिया। अब मैं रात दिन यही सोचता रहता था, चीज़ें कम ना हो जाए, आगे बच्चों का क्या होगा, दुकान बैठ ना जाए। ये मूढ़ मन ऐसा ही सोचने का आदी होता है। चीज़ें कम है तो चीज़ें कैसे आवे, रात दिन इसके लिए सोचता है। चीज़ें ज़्यादा है तो सोचता है कैसे ये बनी रहा है, कैसे ये बढ़ता जाए, कोई नुकसान ना हो जाए, इसके लिए सोचता है। मतलब चिंता करने का इसने ठेका ले रखा है। सुखी जीवन जीने के लिए इसको गर्ज ही नहीं लगती है, बस रोना इसकी नियति हो गई है। और जब तक सही सोच विचार नहीं होगा, सत्संग ज्ञान का आधार नहीं रखेंगे, कभी भी हमारे जीवन में सही जीने का तरीका मिल ही नहीं सकता है। nirmohata कैसे पक्की हो, ये घटना 11 नवंबर सन उन्नीस सौ पंचानवे की है। गोंडा जिले में करनैलगंज बाजार है एक। श्री अरुण जी वहाँ के एक प्रतिष्ठित योग्य व्यक्ति हैं, जो गुरुदेव संतों के बड़े प्रेमी रहे, आज भी हैं। वे समय समय से आज भी संतों को बराबर बुलाते रहते हैं। तो उन्हीं के कार्यक्रम में थे। मेहंदी हाता वहाँ से जुड़ा हुआ एक मोहल्ला है, समझ लिया जाए उसका। तो वहाँ एक भक्त के घर पर गुरुदेव जी का निवास था। दोपहर के बाद का समय था। स्नान आदि से निवृत्त होकर के गुरुदेव अपने कक्ष में ध्यान में बैठे हुए थे। इतने में एक थानेदार आए। वो अपने ड्रेस में थे और आए, जैसे ही अंदर गए तो आहट मिली, गुरुदेव जी ने आंखें खोली, वे भी दंड प्रणाम करके बैठ गए। गुरुदेव जी ने संकेत किया बैठने को, अब वे भी बैठ गए। गुरुदेव जी ने पुनः आंखें बंद कर लिया, कुछ देर ध्यान में बैठे रहे, वे भी ध्यान में बैठ गए थानेदार जी। फिर 10-15 मिनट के बाद फिर गुरुदेव जी ने आंखें खोली और पूछे कैसे आना हुआ, तो अपना वो परिचय बताए। गुरुदेव जी ने कहा कि कुछ पूछना हो तो पूछो। उन्होंने एक ही बात पूछा कि महाराज nirmohata कैसे पक्की हो? आपने कहा कि बहुत अच्छा प्रश्न है, सभी लोगों की एक ही समस्या है, दुख का जो कारण है ये मोह ही है। मोह ही संसार में भटकाने का सबसे बड़ा हेतु है, यही भवबंधन है, यही हमारे मन की व्यथा तैयार करता है। और आप इसके लिए चिंतित हैं कि nirmohata कैसे आवे। तब गुरुदेव जी ने कुछ समाधान दिया कि देखो वास्तविकता को, चीज़ों को, शरीर को, घर परिवार को, जहाँ जहाँ मोह होता है इनकी वास्तविकता पर सोचो क्या है, कितना दिन रहेगा, क्यों मैं इनके लिए रात दिन सोच रहा हूँ, इनकी चिंता क्यों कर रहा हूँ। जब सोचूंगा तो लगेगा कि ये तो बदल रहा है, कुछ स्थिर रहेगा नहीं, और फिर इसके लिए क्यों मैं अपने मन को बांधे रखूं। अपने मन को इन प्राणी पदार्थों से जब हटाएंगे और इनकी परिवर्तनशीलता, इनके वियोग की बातें जब सोचेंगे, तब धीरे-धीरे मन हटेगा। और मन को हटाए बिना शांति नहीं मिलेगी और nirmohata के बिना मन हटेगा नहीं। लेकिन जब तक संसार की परिवर्तनशीलता पर नहीं विचार करेंगे तब तक मन निर्मोह होगा नहीं। ये मन की तो आदत है ना, घाऊ माऊ करते रहना, अपने माने हुए प्रिय प्राणी पदार्थों में चिपके रहना। लेकिन देखो, प्रिय का वियोग अप्रिय का संयोग होना है। अपनी मानी गई चीजें, लोग, देह, ये बदलने हैं। सारी निर्मित चीजें जो भी उपलब्ध हैं इनको एक दिन खोना है, अनुकूलताएं प्रतिकूलता में बदलना है। प्यारे प्यारे लोग ये सब छूटेंगे। प्रिय के वियोग के दिन को पहले से मन में साधो, जो मिल करके छूट जाए उसको न कभी आराधो। ये होना है। अगर मन को निर्मल बनाना है, nirmohata पुष्ट करनी है, तो इस अनसुहाती बात को मनन करना ही पड़ेगा।
मोह रहित स्थिति हुए बिना चित्त कभी भी प्रसन्न नहीं हो सकता है। तब वो इंस्पेक्टर साहब जो थे, वे बड़े गंभीरता से आंख बंद किए सुन रहे थे। जैसे गुरुदेव जी बंद किए तब वे आंख खोले और कहे, महाराज लेकिन बहुत कठिन है ये। गुरुदेव जी ने कहा कि सरल क्या है, इन प्राणी पदार्थों में मोह करके और इनके भय, चिंता, शोक, पीड़ा में जलते रहना और रात दिन इनके वियोग के भय से दुखी रहना, ये सरल है? <clears throat> और क्या इनको रोक सकेंगे, बदल सकेंगे? अरे इन प्राणी पदार्थों को बनाए रखना असंभव है, रोकने की बात छोड़ो, असंभव है। बल्कि संभव ये निर्मोह होना ही है, यही सरल है, यही स-, किया जा सकता है। सोचो, बुढ़ापा को रोक सकेंगे जवानी में लौटा करके? मौसम को बदल सकते हैं? रोग को जब चाहें तुरंत निरोगता में मिटा पाएंगे, बदल पाएंगे? कोई काले व्यक्ति को गोरा बना सकते हैं? स्त्री को पुरुष बना सकते हैं? पुरुष को स्त्री बना सकते हैं? कुछ संभव नहीं है। संसार के बहुत से काम हैं, अरे बहुत से काम क्या, अगणित काम ऐसे हैं जो मनुष्य नहीं कर सकता है। चाहे जितना विज्ञान आगे बढ़ जाए, नहीं बदल सकता है। लेकिन अपने मन को हम जो दुख में, मोह, शोक, पीड़ा में जल रहा है, इसको हम शांति, संतोष, निश्चिंतता और प्रसन्नता में बदल सकते हैं। और ये पवित्र विचार, पवित्र चिंतन शैली अपना करके। इस प्रकार जब गुरुदेव जी थोड़ी देर समझाए तो बहुत प्रसन्न हुए। फिर उन्होंने पूछा कि महाराज ये भूत प्रेत, मंत्र तंत्र ये क्या चीज़ है? गुरुदेव जी ने भूत प्रेत की निरर्थकता पर बताया कि ये अबोधी एवं भ्रमित मनुष्यों के दिमाग की उपज है, जो पूरी की पूरी भ्रांति है और लोग कल्पनाओं में खोए रहते हैं, कहीं कोई भूत प्रेत का अस्तित्व ही नहीं है। आज ये वैज्ञानिक युग है, विज्ञान ने समस्त चीज़ों की खोज की है और छोटे-छोटे जीव जंतुओं का भी पता लगता है, दिखते हैं। भूत प्रेत का कोई आकार प्रकार, घर घोंसला और उनके वंश परिवार कुछ भी पता नहीं चलता है। इसलिए ये सब केवल भ्रांति है, इसके चक्कर में मन को नहीं भटकाना चाहिए। मंत्र तंत्र के बारे में आपने बताया कि ये भी निरर्थक है। मन में किसी बात को तूल दे देना यही मंत्र कहलाता है। वस्तुतः मंत्र है कि गुरुजनों, ज्ञानियों, महापुरुषों के द्वारा निकले हुए कल्याणकारी शब्द को मंत्र कहा जाता है और उसका मनन चिंतन करना उसका अपना अर्थ होता है जिससे जीवन बदले, तो मंत्र कह दीजिए तो ठीक है, ये मंत्र अच्छा है, उसका चिंतन करो, मनन करो, जीवन में उपयोग करो। लेकिन मंत्र नाम का कोई ऐसा एटम बम नहीं है कि जिसको नाम जप लो और आपके सारे पाप भस्म हो जाएं। महामृत्युंजय मंत्र, गायत्री मंत्र, और भी कौन-कौन मंत्र हैं, और इसको जाप कर लो, या कोई गुरु किसी नाम का मंत्र दे दिया है आपको और उसी को जप लेने मात्र से आपकी काया पलट हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। कोई मंत्र है, किसी गुरु ने, संत ने दिया भी है तो उसको आपको जाप करना है, जाप करें, लेकिन जाप करने के पहले अपने जीवन के स्वभाव के कर्मों को बदलो। आपके कर्म अगर शुद्ध नहीं होंगे, इंद्रियों में पवित्रता नहीं होगी, वाणी में मिठास नहीं आएगी, खान पान में शुद्धता नहीं आएगी, तो मंत्र जाप क्या करेगा? इस प्रकार गुरुदेव जी ने मंत्र तंत्र की निरर्थकता पर बताया और सदगुरु कबीर साहब की साखी को कहा कि मंत्र तंत्र सब झूठ है, मत भरमो जग कोय, सार शब्द जाने बिना कागा हंस न होए। फिर इंस्पेक्टर साहब ने पूछा कि ध्यान में प्रवेश कैसे किया जाए? गुरुदेव जी ने कहा कि ध्यान में प्रवेश पाने के लिए सबसे पहले अपने आहार विहार को शुद्ध करो और व्यवहार को भी ठीक करें। व्यवहार में कहीं अगर विवाद है, आपस में वैर विरोध है, झगड़े झंझट है, ऐसी स्थिति अगर मन की है घर परिवार में, हमारे आपसी रिश्तों में, तो फिर ध्यान करने बैठेंगे तो ध्यान नहीं लगेगा। तो अपने खान पान, रहन सहन, व्यवहार को ठीक करें और फिर एकांत स्थल में बैठ करके दृष्टा भाव को अपनावें। अपने मन को जो रात दिन छोटी छोटी चीज़ें, छोटी छोटी बातों में खोया रहता है, कुछ सोचता है, कुछ भी सोचता जाता है। मन का तो काम है सोचना, वो हरदम सोचेगा। लेकिन आप अगर ध्यान करना चाहते हैं तो उस सोचने पर नियंत्रण रखिए और सोचने के सिस्टम को बदलिए। जो क्षणिक चीज़ों, विवाद की चीज़ों, मलिन चीज़ों और माया मोह की चीज़ों को रात दिन सोचता है, अब आप उसके सोचने के सिस्टम को बदलिए कि वो ज्ञान विचार को सोचे, संत गुरुजनों को सोचे और संसार की क्षणभंगुरता को सोचे, देह और मानी गई अपनी घर गृहस्थी समस्त परिवर्तनशीलता की क्षणिकता को सोचेगा, तब अपने आप मन साफ होने लगेगा।
और व्यवहार में प्रेम, एकता, संतोष, धैर्य, nirmohata आदि की बातों को सोचने से अपने आप मन में पवित्रता आती है। और ऐसे पवित्र भाव से जब आप ध्यान में बैठेंगे तो फिर संकल्प शांत होने लगेंगे। तब इंस्पेक्टर साहब कहते हैं कि अब मुझे जीना निरर्थक लगता है। गुरुदेव जी ने कहा कि लेकिन मरना भी निरर्थक लगने लगे। जीना निरर्थक लगे, एक भाव में तो ठीक है कि अब कोई जरूरत नहीं है शरीर की, बहुत जी लिया है, अब अपना साधन भजन का भी काम हो गया है, शरीर छूट जाए कोई बात नहीं, तो ये तो ठीक है, बहुत शुभ भाव है। लेकिन दूसरा भाव ये होता है कि जीना निरर्थक है, मतलब ऊब गए हैं घर गृहस्थी से, शरीर से, परिवार से, लोगों की कहा सुनी से, अपने कर्मों से, ऐसा ऊब गए हैं कि अब मरने का मन होता है। तो ये निरर्थक लगना जीना हमारे लिए दुखनाशक नहीं होगा, चिंता, भय, शोक और बंधन का कारण बनेगा। तो गुरुदेव जी ने कहा मरना भी निरर्थक लगे, जीने की इच्छा नहीं होनी चाहिए, लेकिन मरने की भी इच्छा नहीं होनी चाहिए। जब जैसे प्रारब्ध जो होगा हो जाएगा। मरने की इच्छा ना होने का मतलब खलबली ना हो कि अब प्राण कैसे निकले, नहीं तो लोग क्या कहेंगे, अब बड़ा दुख होगा। अरे जो प्रारब्ध है सुख दुख सहो और धैर्य रखो। तो इस प्रकार गुरुदेव ने जब थोड़ी देर इन बातों पर प्रकाश डाला अपनी पारखी और मीठी वाणी से, तो इंस्पेक्टर साहब बहुत खुश हुए। उन्होंने कहा कि जिसका जीना और मरना आपके इन विचारों के अनुसार हो जाए, उसका जीवन धन्य है। अब महाराज आपसे बातें करके बहुत संतोष मिला। गुरुदेव जी ने फिर और उनका परिचय पूछा। तब उन्होंने कहा कि महाराज, हम बचपन में हमारे घर पर एक संत आते थे और वे बड़े त्यागवान, वैरागवान, फक्कड़ संत थे और वे समय-समय से हमसे कहते थे चलो हमारे साथ, और साथ में उनके हम जाते थे साहब, और भक्तों में जाते थे। और तो इसलिए उन संतों की सुगंधी हमारे जीवन में रही। तब गुरुदेव जी ने कहा अरे भाई, संतों के अखाड़े के रहने वाले हो तभी तो ये प्रश्न पूछ रहे हो, नहीं तो एक थानेदार, इंस्पेक्टर, पुलिस का आदमी इन बातों को कहाँ सोचता और पूछता है। तो बहुत फिर वे भी सरल हो गए। और उन्होंने तो और भी पहले कहा कि मैं वर्दी में हूँ और गन भी साथ में रखे थे। कहे महाराज मेरी ये वर्दी आपको अड़चन देती हो तो मैं उतार दूँ इसे। गुरुदेव जी ने कहा नहीं कोई बात नहीं, और वर्दी क्या है, सब संत के सामने सब बच्चे होते हैं, और यहाँ कोई आपकी वर्दी से हमें कोई अड़चन नहीं है।
और फिर बड़ी सरलता से फिर बातें शुरू हुई थी। गुरुदेव श्री अभिलाष साहेब जी और Chhattisgarh. गुरुदेव जी के सर्वाधिक कार्यक्रम Chhattisgarh में होते थे, क्योंकि यहाँ भक्तों की संख्या बहुत ज़्यादा है। बड़ा क्षेत्र होने के नाते प्रतिवर्ष गुरुदेव जी को यहाँ पर बराबर मांग हुआ करती थी कि आप Chhattisgarh आवें। सन उन्नीस सौ चौवन में आप पहली बार Chhattisgarh गए और फिर सन उन्नीस सौ छप्पन में दूसरी बार और उन्नीस सौ उनसठ में तीसरी बार। और इसका एक लंबा क्रम रहा, किस किस ढंग से गए और कहाँ कहाँ ज़्यादा रहना हुआ, ये पीछे चर्चा हो चुकी है। Chhattisgarh में एक बहुत बड़ा क्षेत्र होने से भक्तों की बहुत मांग होती है। ज़्यादातर गुरुदेव जी के कार्यक्रम अन्य समयों में बीतता है। लगभग आठ नौ महीने आप भ्रमण ही किया करते थे, लेकिन इन सारे समयों में ज़्यादा से ज़्यादा समय Chhattisgarh में बीतता था। पहले तो गुरुदेव जी Chhattisgarh में जब भी जाते तो चार महीना पाँच महीना भी रह लेते थे, लेकिन बाद में इधर फिर अन्य जगहों में भी आपकी मांग होने से वहाँ का समय घटाया गया। जिस गांव में जाते थे दस दिन पंद्रह दिन, कभी-कभी तो महीना भर भी रहना हो जाता था। लेकिन अब इधर दिन तो उतने ही हैं साल के, और भक्त लोग बढ़ते गए, मांग बढ़ती गई तो दिन घटते गए। जहाँ जाते फिर कम रहना होता। और बाद में तो फिर ऐसा हो गया कि एक दिन, दो दिन, तीन दिन, साल में कहीं ऐसी जगह होती थी जहाँ पर चार छः दिन सात दिन रहना होता था, एक दो जगह। एक सप्ताह पहले साप्ताहिक कार्यक्रम बहुत हुआ करते थे, बाद में तो बस साल में दो तीन कार्यक्रम ज़्यादा से ज़्यादा साप्ताहिक हुआ करते थे। तो Chhattisgarh में आपका बाद में भी अंतिम समय तक भी जब भी आप जाते तो कम से कम डेढ़ महीना दो महीना तो रहना होता ही था। Chhattisgarh के भक्त लोग बहुत सरल हैं और बड़ी भावना वाले, संतों के बड़े प्रेमी हैं और अब सभी संतों को वे मानते हैं। और जब से इधर पहले पौराणिक विचारधारा वाले संतों का वहाँ काफ़ी प्रभाव था, आज भी है। उन्हीं में से बदल करके जब पूज्य संतों का, पारखी संतों का उधर पदार्पण होने लग गया, आज से करीब साठ सत्तर साल पहले सदगुरु श्री राम राम स्वरूप साहेब जी और सदगुरु श्री राम सूरत साहेब जी, श्री प्रेम साहेब जी, श्री आज्ञा साहेब जी और भी अनेक संत, और फिर इन सब संतों के बाद फिर सन उन्नीस सौ तिरपन चौवन से सदगुरु श्री अभिलाष साहेब जी का पदार्पण हुआ तो फिर संतों की बाढ़ आ गई, भक्तों की एक लंबी परंपरा चल पड़ी और उन्हीं पौराणिक विचारधारा वाले भक्तों में से फिर सब पारखी भक्त बनने लग गए और उन्हीं में फिर अनेक, जिस गांव में जाओ वहीं एक दो तीन चार साधक साधिक साधिकाएं भी होने लगे, निकलने लगे। Chhattisgarh में गुरुदेव जी का जो कार्यक्रम हुआ करता था, ज़्यादातर क्षेत्र था आपका रायपुर, Dhamtari, durg, बालोद, राजनांदगांव, बिलासपुर, कोरबा, जांजगीर, चांपा, बस्तर, कांकेर, जगदलपुर, दंतेवाड़ा, महासमुंद आदि ये क्षेत्र हुआ करते थे। आप इन क्षेत्रों में विशेष आपका आना जाना होता था। जब भी आप जाते अपने गुरुदेव जी के साथ रहते तो, अथवा बाद में स्वतंत्र जब आपका वहाँ पदार्पण होने लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा संतों का आपके पास एक समाज होता था। इधर हमने देखा गुरुदेव जी के साथ करीब करीब 18 साल, करीब गुरुदेव जी के साथ तो अनेक बार, साल में दो दो बार भी जाना होता था। और हमारे अपने पीरियड में हमने देखा कि करीब 25-30 बार तो गए ही होंगे गुरुदेव जी के साथ। और जब भी भ्रमण कार्यक्रम में जाते थे तो आपके साथ करीब 25, 30, 40, 40 संतों का समाज चलता था। इतने लोगों एक साथ जहाँ जाते थे पहुँचते थे। और फिर जब जाए जिस गांव में तो गुरुदेव जी का निवास जहाँ रहा है वहाँ कुछ लोग, और फिर गांव भर में संतों का निवास हो जाता था, क्योंकि कोई एक जगह में तो इतना व्यवस्था हो नहीं सकती है, इस इतना किसी के पास घर नहीं होता कि एक जगह रह सकें। तो कुछ संत अमुक भक्त के घर में, कुछ संत अमुक भक्त के घर में, और इससे जब कार्यक्रम हो तो भंडार की ओर दो चार संतों की टोली जा रही है, तो पंडाल की ओर दो चार संतों की टोली जा रही है, तो कहीं गुरुदेव जी की तरफ बंदगी करने के लिए चार छः दस लोग उधर से चले आ रहे हैं, उधर से चले आ रहे हैं। तो पूरे गांव में संतों का तीन दिन, चार दिन, दो दिन, जब जैसे जहाँ कार्यक्रम हो, समाज चलता और पूरा गांव का माहौल बदल जाता था। और फिर जहां पंडाल हो, संत इकट्ठे हों, प्रवचन शुरू होता था तीन घंटे तक लगातार, और दिन में दो बार तीन बार तक चलता था, पाठ हुआ करता था। भोजन जहां हो तो संतों का एक बड़ा जमघट, साधिकाएं भी आ जाएं, चालीस पचास लोग हो जाएं और बने भोजन बड़ा भात। तो इस प्रकार से गांव का माहौल, अब ऐसे में प्रचार होता है, स्वाभाविक है, ऐसी स्थिति में लोगों के मन में परिवर्तन आता ही है। अंधविश्वास भ्रांतियों से लोग निकलते हैं, ज्ञान विचार के संपर्क में आकर के उनके जीवन में साधन भजन सत्संग भक्ति आदि की जो दशा है वो बढ़ती है और लोग इसकी इस दिशा में आगे बढ़ते हैं। लेकिन यह भी देखा जाता है कि कुछ जड़ी भूत होते हैं, एक बार संतों के विचार प्रभाव में आए, प्रभावित भी हो गए, लेकिन कोई दूसरी विचारधारा आकर के उधर भी उनको ठग ले जाती है। तो कहीं गंगा यमुना ओझा सोखा बैगा और आदि आदि की तरफ भी लोग दौड़ने लगते हैं। तो ये संसार ऐसे ही है, लेकिन जो साधन भजन और कल्याण की दिशा में आगे बढ़ना चाहता है वो बढ़ता है। और इस क्षेत्र में Chhattisgarh भी काफ़ी आगे रहा। गुरुदेव जी की अधिकतम पुस्तकें Chhattisgarh में ही लिखी गई हैं, क्योंकि लंबे समय तक वहाँ रहना होता था। जब किसी प्रदेश से आप वहाँ चल करके पहुँचते थे तो वहाँ की यात्राएं फिर सघन होती थी, छोटी-छोटी, दस किलोमीटर, पंद्रह किलोमीटर, बीस किलोमीटर, ज़्यादा से ज़्यादा चालीस पचास किलोमीटर की होती थी बस। और ये सुबह दो घंटे या ज़्यादा से ज़्यादा तीन घंटे की यात्रा में पूर्ण कर दी जाती थी। तो सुबह का समय आपकी यात्रा में निकल जाए, दो घंटे, तीन घंटे, एक घंटे, और इसके बाद फिर विधिवत कार्यक्रम होता था और उसी में समय मिलता था, तो आप ग्रंथों को भी खूब लिखते थे। तो आपकी पुस्तकें जो Chhattisgarh में बनी हैं वे हैं, जैसे खास रूप से हैं जिनका मुझे पता चला है कुछ कुछ पुस्तकें, वो ब्रह्मचर्य जीवन, विवेक प्रकाश टीका, संत कबीर और उनके उपदेश, योग दर्शन भाष्य, धम्म पदम, विवेक चूड़ामणि, वैराग संजीवनी, बीजक पारक प्रबोधनी, बीजक व्याख्या, महाभारत मीमांसा, पलटू साहेब की बानी आदि के अधिकतम हिस्से, कुछ पुस्तकें तो पूरा का पूरा वहाँ बनी है और कुछ पुस्तकों के अधिकतम हिस्से वहीं पर लिखे गए हैं।
गुरुदेव जी के कुछ कार्यक्रम ऐसे रहे जिनकी तिथि निश्चित हुआ करती थी, तो प्रतिवर्ष निश्चित समय पर वहाँ पहुँचना ही होता था। और वो कार्यक्रम जैसे दिल्ली में रोहतक रोड पर रामपुरा कबीर आश्रम है, पूज्य संत श्री टकसार साहेब जी वहाँ रहते थे और बहुत पहले से वहाँ पर कार्यक्रम होते आया है। और नवापारा, ये Chhattisgarh रायपुर ज़िले में पड़ता है आश्रम, वहाँ पर निश्चित समय। जो दिल्ली का कार्यक्रम है, कार्तिक अष्टमी, नवमी, दसवीं को हुआ करता था ये कार्यक्रम। उन्होंने निश्चित किया कि गुरुदेव जी का जब गृह त्याग हुआ है उस तिथि पर हम कार्यक्रम करेंगे, तो उन्होंने फिर इस तिथि पर निश्चित किया। और जो नवापारा, नवापारा Chhattisgarh में आश्रम है, वहाँ का माघ शुक्ल त्रयोदशी, चतुर्दशी और पूर्णिमा, इस तिथि पर सदगुरु कबीर साहेब जी की निर्वाण तिथि, सदगुरु विशाल साहेब जी की निर्वाण तिथि, इस बीच के कार्यक्रम, इस बीच का वो टाइम होता है तो उस पर निर्धारित किया गया और वहाँ बराबर होता रहा, आज भी हो रहा है। तो आपके अधिकतम कार्यक्रम एक ही दिन फिक्स होते थे। क्वार में त्रयोदशी, चतुर्दशी और शरद पूर्णिमा को इलाहाबाद कबीर पारख संस्थान में त्रिदिवसीय वार्षिक अधिवेशन होता है, आज भी बराबर हो रहा है। और इन दिनों शायद पैंतालीसवां वार्षिक अधिवेशन होने जा रहा है, शायद हो गया या होने जा रहा है। तो ये सन 1977 से ये क्रम बराबर चला आ रहा है। और आपके कार्यक्रमों के लिए उसी में लोग आकर के अपने अपने आवेदन देते हैं। जिनको कार्यक्रम लेना रहता है एक पत्र लिख करके भक्तों की हस्ताक्षर भी करवा करके गुरुदेव जी के पास अथवा पूज्य संत श्री धर्मेंद्र साहेब जी के पास लोग अपने पत्र दे देते थे और उसी के हिसाब से एक रोटेशन देख करके कार्यक्रम दिया जाता था। और साल भर के लिए जहाँ जिनकी जैसी ज़रूरत होती थी वह निश्चित किए जाते थे। तो और जिनको मिल जाए तो वे कार्यक्रम इस साल करते थे और जिनको ना मिले वे अगले साल की प्रतीक्षा करते थे। इस प्रकार से आपके सारे कार्यक्रम साल भर के लिए, साल भर का मतलब करीब आठ महीना के लिए निश्चित हो जाते थे। कब कहाँ जाना है, एक बार निश्चित हो जाने के बाद फिर कैसी भी परिस्थिति आ जाए, अगर आप शरीर से चल फिर सकते हैं तो आपको पहुँचना ही है। इसीलिए लोग निश्चिंत हो जाते थे। बिहार जैसे क्षेत्र में लोग आपसे बहुत निश्चिंत होते थे कि गुरुदेव जी ने हमें समय दे दिया है तो अब आना ही है उनको, और फिर लोग तैयारी करते थे और आप जाते थे। धन के नाम पर कबाड़। नवंबर महीना का समय था। गुरुदेव जी उत्तर प्रदेश गोंडा जिला के एक गांव में थे। एक दिन शाम आप अपने नित्य क्रिया से निवृत्त होकर के अपने कक्ष में बैठे थे। एक भक्त अपने बाजार के एक सेठ जी को लेकर के आए और बंदगी प्रणाम के पश्चात फिर उन्होंने, भक्त ने उन सेठ जी का परिचय देते हुए कहा कि साहब ये हमारे बाजार के एक बड़े आदमी, सेठ आदमी हैं। तो गुरुदेव जी ने हंसते हुए कहा, कहा कि हाँ तो ये बड़े कबाड़ी होंगे। तो आपकी बातें सुनकर के वे आपको घूर करके ताकने लगे। तो गुरुदेव जी ने कहा कि आपको आश्चर्य नहीं होना चाहिए, मैं सच कहता हूँ कि आप बड़े कबाड़ी हैं। आप सेठ हैं तो आपके पास बड़ा मकान है, तो बड़ा मकान होने का मतलब है कि ईंट, पत्थर, लोहा, सीमेंट आदि का कबाड़ आपके पास ज़्यादा है। आप सेठ हैं, धनी हैं, तो आपके पास रुपए पैसे ज़्यादा हैं, तो इसका मतलब है कागज़ के कबाड़ ज़्यादा हैं। इसी प्रकार आप बड़े आदमी हैं तो आपके गाड़ी, मोटर, वाहन अनेक चीज़ें हैं, तो इसका मतलब है कि टीना, लोहा आदि का कबाड़ आपके पास ज़्यादा है। और इसी प्रकार अनेक चीज़ें आपके पास बहुत होंगी, cooler, AC, fridge, washing machine, गाड़ियाँ और पलंग आदि आदि, बहुत चीज़ों का कबाड़, मतलब लोहा, लकड़ी आदि का कबाड़ ज़्यादा है। इसका मतलब दूसरे लोग छोटे कबाड़ी या बड़े कबाड़ी हैं। तो जब सामान्य रूप से इस ढंग से गुरुदेव जी समझाए उनको तो वे सहज हो गए और हंसने लग गए। तब उन्होंने कहा, महाराज आप सच कहते हैं। गुरुदेव के इस प्रकार कहने पर वे सहज हो गए। गुरुदेव ने कहा कि यहाँ सब कबाड़ी हैं, कोई छोटा कबाड़ी, कोई बड़ा कबाड़ी। संसार की समस्त उपलब्धियाँ जिसे लोग माने हैं वो कबाड़ों की उपलब्धि है। अब कबाड़ खाने में ही सब लोग जी रहे हैं, कबाड़ को ही रात दिन सोचते हैं, इसीलिए सबका दिल दिमाग भी कबाड़ बना रहता है, क्योंकि कबाड़ी है सब, कबाड़ से प्रेम है।
कबाड़ से ऊपर उठो, अपनी आत्मा के बारे में सोचो। आत्मा कबाड़ नहीं है, वो आपका धन है, आत्मधन, रामधन। और रामधन जिसका हो गया वह फिर कबाड़ी नहीं रह जाता है और वो सच्चा धनी होता है। दुनिया की चीजें तो हमारे मन में भय, चिंता, शोक उत्पन्न करती है, लेकिन आत्मधन, रामधन ये भय चिंता नहीं उत्पन्न करते हैं। इसलिए सच्चे धनी बनना है तो कबाड़ धन की दरिद्रता से ऊपर उठ करके आत्मधन की ओर चलें। हाँ, शरीर कबाड़ एक है, तो इस शरीर रूपी कबाड़ को चलाने चलाने के लिए, गुजर बसर के लिए कुछ घर, रुपए, पैसे और कपड़े लत्ते आदि की ज़रूरत है, तो ये कबाड़ की थोड़ी ज़रूरत है, लेकिन इन्हीं में अपने दिल दिमाग को खो नहीं देना है। इस प्रकार सहज रूप से जब गुरुदेव जी समझाए तो वे बड़े गंभीर हो गए। पहले देखो उनको खराब लगा, धीरे से फिर सहज हो गए, हंसने लग गए और बाद में बड़ी गंभीरता पूर्वक इस बात को सोचे। तो वस्तुतः सारा संसार कबाड़ ही तो बटोर रहा है। अब कबाड़ी बन करके हमारी जिंदगी बीत जाए ठीक नहीं है। इसलिए रामधन के धनी बने और जहाँ परमानंद है। अमृत कहाँ है? यह घटना 20 अप्रैल सन 2005 की है। गुरुदेव Chhattisgarh के छपोरा, जांजगीर चांपा जिला के छपोरा नाम के गांव में थे। स्वयं स्नान आदि से निवृत्त होकर के आप अपने कक्ष में बैठे थे। एक वृद्ध अपने चार मित्रों, एक वृद्ध व्यक्ति अपने चार मित्रों को लेकर के आया और आते ही दंड प्रणाम किए और बैठे और अपने जेब से एक पर्चा निकाले, लंबा खर्रा, उसमें बहुत सारे मंत्र लिखे हुए थे और पूछने लगे कि महाराज इसका अर्थ क्या है। तो गुरुदेव जी हाथ में अपने ले लिए पर्चा और पढ़े और फिर बताने लगे। तब एक ने कहा कि महाराज इन सब बातें को छोड़िए तो ठीक है, ये तीसरे वाले मंत्र का आप अर्थ बताइए, ये बात हमें समझ में नहीं आती है। तो तीसरा मंत्र वेद का मंत्र था, जो थे सभी वेद के मंत्र थे, लेकिन तीसरे वाले की चर्चा विशेष रूप से वहाँ हुई। तो उसमें बात आई थी कि एतावानस्य महिमानो जायांश्च पुरुषः पादोऽस्य विश्वा भूतानि त्रिपादस्यामृतम दिवि। गुरुदेव जी ने इसका अर्थ बताते हुए कहा कि ब्रह्म के कुल चार हिस्से हैं। एक हिस्से से ये दुनिया बनी हुई है और तीन हिस्से अभी अमृत में स्थित हैं।
तो उस वृद्ध सज्जन ने कहा कि महाराज, जो एक पाद से इतनी विशाल दुनिया बनी है और तीन पाद जो अभी और है, वो कितना विशाल ना होगा, वो कितना ना आनंददायी होगा, और वो कहाँ पर है? तब गुरुदेव जी ने एकदम साफ कह दिया, वो कहीं नहीं है। तब उन्होंने कहा कि महाराज क्या फिर अमृत कहीं नहीं है? तो गुरुदेव जी ने कहा कि है, कहाँ है? वो आप खुद हैं। तो उन्होंने कहा कि महाराज इसका अनुभव नहीं होता है। कहें सारी कामनाओं को मिटा दीजिए तब अनुभव होगा। अनु-, ये कामनाएं ही अमृत के अनुभव में अवरोध उत्पन्न करती हैं। तो गुरुदेव जी ने फिर और उसका खुलासा किया कि अमृत वस्तु जाने नहीं मगन भया सब लोए, कहाँ है कबीर कामो नहीं जीव ही मरण न होए। तो ये कामनाओं को मिटाओ, इच्छाओं को मिटाओ, राग द्वेष को मिटाओ। दुनिया की तरफ जो हमारा मन रात दिन दौड़ रहा है प्राणी पदार्थों के लिए, इस दौड़ को घटाओ और मिटाओ, अंतर्मुख हो, मन इंद्रियों को स्वस्थ करो, तब उस अमृत का अनुभव होगा और आप खुद अमृत स्वरूप हैं। ये जो सब शरीर के अंदर, सभी प्राणियों के अंदर बैठा चेतन आत्मा मैं मैं की अनुभूति कर रहा है, वही अमृत है। फिर उस वृद्ध सज्जन ने कहा, महाराज जी इसका और खुलासा कीजिए। तो गुरुदेव जी ने कहा, पहली बात है जो ब्रह्म के एक पाद से जगत की रचना की कल्पना की गई है या झूठी है, क्योंकि जगत अनादि अनंत है, इसको कोई रचना नहीं किया है। ये अपने जड़ तत्व, चार जड़ तत्व मूल रूप से हैं, मिट्टी, पानी, आग, हवा, और अपने स्वभाव से सभी जड़ तत्व क्रियाशील हैं और उनकी क्रियाशीलता ही जगत के निर्माण विनाश का कारण है। और इसी में नई नई चीज़ें निरंतर बनती हैं और पुरानी चीज़ें निरंतर बदल रही हैं, यही संसार का निर्माण है। और ये अनादिकाल से चल रहा है। देखते हैं ना कि प्राणियों का जन्म होता है और दूसरी तरफ मर रहे हैं। वृक्ष वनस्पतियां एक तरफ उग रही हैं, दूसरी तरफ नष्ट हो रही हैं। पेड़ पौधे एक तरफ फल फूल रहे हैं, दूसरे तरफ उजड़ रहे हैं। मकान एक तरफ बन रहे हैं, दूसरे तरफ बिगड़ रहे हैं। तो यही तो है। अब ये इसमें क्या नया हो रहा है? उसी चीज़ों से कुछ नई बन गई, उसी चीज़ों में से कुछ बिगड़ करके फिर वहीं मिल गई। तो ये नया कुछ नहीं, ये अनादि से अनंत काल तक ये अपने आप होता रहेगा, ये किसी अमृत से नहीं बना हुआ है।
और फिर गुरुदेव जी ने कहा कि अमृत आपका स्वरूप है। अब वो जो तीन पाद की बात है कि वो अमृत में स्थित है, ब्रह्म के तीन पाद, वो अमृत ब्रह्म, ये आत्मा ही ब्रह्म है और वो अपने आप में स्थित है। अपनी वासनाओं के कारण संसार में भटक रहा है। उन वासनाओं को, इच्छाओं, कामनाओं को मिटा देने के बाद अपने आप वो पूरा का पूरा ब्रह्म स्वरूप हो जाता है। तीन पाद ही नहीं, पूरा का पूरा वो ब्रह्म स्वरूप होता है। तो जब साफ गुरुदेव जी ने स्पष्ट समाधान किया, तब वे वृद्ध सज्जन कहते हैं, महाराज, मैं बड़े-बड़े जगत गुरुओं, मंडलेश्वरों, महंतों, आचार्यों के पास गया, लेकिन आज तक किसी ने ऐसा समाधान नहीं किया था। आत्मा से अलग कहीं अमृत है ही नहीं, ऐसा तो कोई कहने की हिम्मत ही नहीं कर सकता। अपनी परंपरा और मान्यता से हट करके स्वयं के विवेक से कोई सोचता ही नहीं है। बस जो परंपरा से सुन रखे हैं, ग्रंथों में जो पढ़ रखे हैं, उसी बात को गोल मोल करके लोगों में बताते रहते हैं। लेकिन आपने जो साफ निष्पक्ष हो करके स्पष्ट समाधान कर दिया और सारी बातों के जो कुहासे को छांट दिया, महाराज, इससे मन को बड़ा संतोष मिला। आज आपके स्पष्ट समाधान से मुझे पूर्ण संतोष मिला कि अमृत बाहर कहीं नहीं है, बल्कि कामनाओं का त्याग ही अमृत है, जीव का निज स्वरूप ही अमृत है। गुरुदेव ने कहा, कबीर साहब का निष्पक्ष पारख विचार ही ऐसा है जहां किसी प्रकार के कूड़े कचड़े की रहने की गुंजाइश ही नहीं रह जाती है। भक्ति और अहंकार एक दूसरे के विरोधी हैं। ये आज का अंतिम प्रसंग है। गुरुदेव जी का कार्यक्रम बिहार में था। यह घटना 20 अप्रैल सन 2004 की है। मधेपुरा क्षेत्र में आप रतवाड़ा नाम के गांव में थे। छब्बू दास जी वहाँ के एक भक्त हैं, बड़े सरल और सामान्य परिवार के हैं, लेकिन बड़े भक्ति भाव वाले, बड़े योग्य व्यक्ति। वो अनेक बार गुरुदेव जी को बुलाते रहे, बाद में और भी संतों को बुलाए, उनके यहाँ कार्यक्रम था। ये कोसी नदी का क्षेत्र है बिहार। कोसी नदी इधर नेपाल से निकलती है, बहुत विशाल नदी है, आसाम तक जाती है, बड़ी लंबी यात्रा करके, तो उसी का क्षेत्र है ये। तो वहाँ पर जब बाढ़ आती है तो जिस गांव में हम लोग थे वहाँ कहते हैं साहब घर दूर से थोड़ा दिखते हैं कि वहाँ पर गांव है या घर है।
और प्रत्येक गांव में दस पाँच तो नाव पड़ी ही रहती है। किसी को कहीं कोई दुकान जाना है, कुछ सामान खरीदना है, अमुक गांव जाना है तो नाव से चलते हैं। इतनी बाढ़ आ जाती है और एक दो दिन के लिए नहीं, दस दिन पंद्रह दिन महीना महीना के लिए भी बाढ़ बनी रहती है। तो वो बाढ़ का क्षेत्र था। तो वहीं पर आपका कार्यक्रम था। वहीं पर एक बार उस समय ही, उसी समय की बात है, शरद शरद यादव जो उस समय के उड्डयन मंत्री थे, वे आए हुए थे। गुरुदेव जी का पंडाल लगा था, प्रवचन कार्यक्रम हुआ, सामने ही उनका हेलीकॉप्टर उतरा और आए। फिर वे मंच पर भी आए और काफ़ी लोग, बहुत भीड़ थी, विशाल भीड़। और फिर काफ़ी देर करके वे आए थे, इसलिए जनता तो काफ़ी चली भी गई थी, लेकिन जैसे आने का समाचार मिला तो फिर काफ़ी लोग आ गए थे। गुरुदेव जी के प्रवचन समाप्त हो चुके थे, लेकिन तब तक फिर आए तो गुरुदेव जी मंच पर ही बैठे थे, वे भी आए बैठे, कुछ चर्चाएं हुई। दूसरे दिन सुबह का समय था, गुरुदेव जी वहाँ से चल करके भ्रमण के लिए रोज चलते ही हैं, तो सुबह सुबह भ्रमण करने के लिए निकले। अब छोटा छोटा गांव, नज़दीक नज़दीक गांव, तो जैसे ही आगे बढ़े दूसरा गांव आ जाता था। और सुबह का समय ऐसे ही एकदम शीतल वायु चल रही थी। वहाँ गर्मी के दिनों में भी, ये मई का समय था तो गर्मी होती है, लेकिन गर्मी मई जून के महीने में भी चारों तरफ हरियाली। वहाँ की मुख्य फसल मक्का है और मक्का ही मक्का चारों तरफ, और घास हरी हरी चारों तरफ दिखी रही है। सड़कें नहीं हैं, सड़कें अक्सर टूट जाती क्योंकि प्रतिवर्ष बाढ़ आती है, सारी सड़कें चौपट हो जाती हैं, साधारण रास्ते हैं। तो गुरुदेव जी चलते चलते दूर चले गए, दो तीन गांव पार कर गए। और उस दिन जानबूझ करके फिर देर किए। एक जगह एक जंगल, जंगल तो ना कहेंगे, बहुत सरोवर की तरह क्षेत्र था, आसपास मक्का की खेती थी, एकांत शांत स्थल था और हरी हरी घास एकदम जमीन पर उगी हुई थी। धूप धूप थी लेकिन बड़ी शीतलता थी धूप में, अच्छा लग रहा था। और वहाँ पर रुक गए, पानी सामने भरा हुआ था। तो जैसे ही गुरुदेव जी को देखा कि गुरुदेव जी रुक गए, आज काफ़ी दूर चलने के कारण कुछ थकान भी शायद महसूस कर रहे हैं। मैंने अपनी साफी बिछाने की चेष्टा की कि बिछा दूं बैठ जाएं। तो गुरुदेव जी ने कहा कि नहीं, तुम अपनी साफी रहने दो। अपनी खुद बिछा करके बैठ गए, मैं भी बैठा। तो कुछ चर्चाएं शुरू हो गई। तो गुरुदेव जी ने कहा कि साधक संसार में काफ़ी भटक जाते हैं और क्योंकि उनके अंतःकरण से भक्ति ढीली हो जाती है और जिस साधक के अंतःकरण में भक्ति ढीली हुई तो फिर क्या होगा? अहंकार आएगा और अहंकार आया तो फिर गया। फिर उसका ज्ञान, उसका विचार, उसकी साधना, उसकी गुरु भक्ति सब चौपट हो जाएगी और उसका जीवन बदल जाएगा। फिर कई साधकों का नाम भी लिए कि देखो कितने बढ़िया वे साधक थे, आए थे, उनका मन निर्मल था, सुंदर स्वभाव था, सेवा में दौड़ दौड़ के काम करते थे, लेकिन धीरे धीरे थोड़े दिनों में कुछ बोलना सीख गए, गाना सीख गए, कपड़ा सफ़ेद हो गया, मान सम्मान भक्तों के द्वारा मिलने लग गया और अहंकार उनको धीरे से आ गया और फिर संतों के प्रति दुराव होने लग गया। तो ये हरी झंडी पहले जैसे ही भक्ति ढीली हुई तो समझ लीजिए कि वैराग्य पथ से वापस जाने का उनका सिग्ने, सिग्नल दिखने लग गया है, हरी झंडी हो गई है। अब बस थोड़े समय की बात है, ये फिर वहीं पहुंचेंगे जहां से उपजे तहां समाने, छूट गए सब तब वहीं। इसलिए साधक को सदैव सरल और विनम्र बन करके रहना चाहिए और कभी यह नहीं सोचना चाहिए कि मैं इतना ज्ञानी हो गया हूँ, मैं इतना पुराना हो गया हूँ। अपने गुरुजनों संतों के प्रति, अरे संतों के ही नहीं भक्तों के प्रति भी सरल रहो, वाणी में मिठास रखो, भावनाओं में पवित्रता रखो और वैराग्य भाव रखो। तो इस प्रकार गुरुदेव जी कुछ देर हमें ये बातें सुनाए, बहुत मन को शांति मिली। और ऐसे वैराग्यवान एकांत स्थल निर्जन जगह में, और केवल हम श्रोता थे, गुरुदेव जी अब वक्ता कहें, गुरुदेव कहें, सिर मुकुट कहें और आधार कहें, कुछ भी कहें, सब कुछ वही थे। तो उनकी बातें सुन करके मन को बड़ी शांति मिली और फिर करीब पंद्रह मिनट बीस मिनट तक बैठे रहे। थोड़ी देर गुरुजी फिर ध्यान भी किए, क्योंकि अब चल करके आसन पर बैठकर ध्यान करने का अवसर नहीं रहा। वहाँ लौटते देर होती, स्नान आदि करते, फिर लोगों का मिलना जुलना शुरू हो जाता जलपान आदि करने के बाद ही। वो तो जलपान करना भी कठिन हो जाता है, लोग पहले से आने लगते हैं, फिर बिहार जैसी जगहों में तो और, तो फिर वहीं ध्यान किए।
और फिर जब चले तो लौटते वक्त करीब साढ़े आठ बज गए थे। देर में बंदगी, साढ़े सात बजे बंदगी होती थी, लेकिन आज देर में सब लोग आए, जानबूझ करके गुरुजी नहीं आए हैं रोक करके, लेकिन आए। जब बंद गुरुदेव जी पहुँचे तो बिना स्नान किए ही बंदगी हो गई और सब लोग गए जलपान आदि में, भंडार आदि की सेवा में लग गए और गुरुदेव जी फिर स्नान आदि किए, तुरंत जलपान किए। तो इस प्रकार आपका समय समय से अलग थलग जाना, बैठना, घूमना, टहलना, अपना संत समाज होते हुए, भीड़ भाड़ होते हुए भी आप एकांतवास बनाए रखते थे, अपने रहने बसने की भी और अपने मन की एकांत दशा तो उनकी सदैव बनी ही रहती थी। हम सब लोगों को भी ऐसे महापुरुष से जीना सीखना चाहिए। कैसे जिएं? हम लोग एकांत पाते हैं तो उबने लगते हैं और भीड़ पाते हैं तो उसमें रस लेने लगते हैं अथवा उलझने लगते हैं उसमें। ये दोनों बातें अच्छी दशा की नहीं है। हमें एकांत का भी, भीड़ भाड़ का भी, जहाँ जैसे मौका मिले, चीज़ों की संपन्नता हो, चीज़ों की कमी हो, उसका सदुपयोग करना चाहिए और अपने जीवन में हर हाल में शांति, साधना, ज्ञान, बोध, विचार की कमाई करके आत्मकल्याण की दिशा में निरंतर आगे बढ़ते ही रहना चाहिए। बस आज की सभा यहीं पर समाप्त करते हैं। बोलिए सद्गुरुदेव की जय।